नमस्कार दोस्तों, 31 मार्च 2020 को कंप्लीट हुए क्वार्टर के संदर्भ में particularly for the financial year 1920 क्या TDS compliance है एक डिडक्टर के लिए, वो मैं आज की वीडियो के थ्रू आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। पहली बात sir, what are the compliances required. तो पहले मैं यहाँ पर इतनी सी बात स्पष्ट कर दूँ सर कि ये वीडियो वहाँ पर एप्लीकेबल होगी यदि आप TDS काटने के लिए जिम्मेदार हैं। यदि आपका TDS कट रहा है तो मैं यहाँ पर इस वीडियो में वो बात नहीं कर रहा। ऐसे व्यक्तियों के लिए पर्टिकुलरली जो बिजनेसमैन हैं, गवर्नमेंट कंसर्न्स हैं, गवर्नमेंट कॉरपोरेशंस हैं, या आपने मान लीजिए किसी व्यक्ति के कोई रियल एस्टेट खरीदी और वहाँ पर आपने TDS काटा है, तो उस संदर्भ में आपकी क्या जिम्मेदारियाँ हैं। तो तीन मुख्य बातें सर यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो निकल करके आती हैं। पहली बात, depositing tax deducted, आपने जो TDS काटा है उसको जमा कराना, ये आपकी जिम्मेदारी है। दूसरी बात, filing of the TDS return, कि आपने जो TDS काटा है उसके संदर्भ में आपको TDS रिटर्न भरनी है। और तीसरी बात, आपको TDS का सर्टिफिकेट भी इशू करना है। तो ये तीन मुख्य रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐसे व्यक्ति पर आती है जो TDS काटने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और मैं अपनी इस वीडियो के थ्रू fourth quarter संबंधी इन्हीं पॉइंट्स पर डिस्कशन करूँगा। तो सबसे पहली बात दोस्तों, depositing tax deducted. अब जब मैं इस वीडियो में लास्ट क्वार्टर की बात कर रहा हूं तो आप समझ सकते हैं कि लास्ट क्वार्टर में हमारे पास में तीन महीने आते हैं। लास्ट क्वार्टर यानी last quarter of financial year 1920, it means आपके पास जनवरी 2020, फरवरी 2020 और मार्च 2020 की TDS compliance है। अगर हम TDS जमा कराने की जनरल बात करते हैं तो जिस महीने आपने TDS काटा है उससे नेक्स्ट मंथ की सेवन तक आपको TDS भारत सरकार को जमा कराना होता है। यानी जनवरी महीने का TDS आपको सात फरवरी तक, फरवरी महीने का TDS आपको सात मार्च तक और मार्च महीने का TDS जमा कराने की एक विशेष तिथि असेसीज को मिलती है सर, वो तिथि होती है तीस अप्रैल। तो मैंने अगर ये बात रखी कि what is the due date of depositing tax deducted for the month of March 2020, तो I can be very specific के साथ 31 मार्च 2020 को जो पर्टिकुलर मंथ खत्म हुआ है मार्च 2020, उसका TDS जमा कराने की ड्यू डेट आपके पास में थी 30 अप्रैल 2020। अब क्योंकि मेरी ये पर्टिकुलर वीडियो ही सर 30 अप्रैल 2020 के बाद आ रही है, तो अब आपके सामने क्वेश्चन होगा कि क्या सर ये पर्टिकुलर डेट Covid-19 के इफेक्ट की वजह से बढ़ा दी गई है क्या? इसका स्पष्ट उत्तर है नहीं सर। TDS जमा कराने की ड्यू डेट मार्च 2020 महीने के लिए 30 अप्रैल 2020 ही थी। तो अब एक अगला क्वेश्चन आपके सामने आएगा सर कि फिर ऐसी परिस्थिति में क्या कॉन्सिक्वेंसेज असेसी को भुगतने पड़ सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपने कॉन्सिक्वेंस को अगर इंटरेस्ट तक लिमिटेड रखूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि भारत सरकार ने कहा कि अगर आपने TDS 30 अप्रैल 2020 तक नहीं जमा कराया और आप 30 जून 2020 तक वो TDS जमा करा देंगे तो हम आपको मात्र three by four percent per month की रेट से इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। जबकि अदरवाइज पोजीशन में सर, यानी अगर Covid-19 scenario के केस में, यानी जो सरकार ऑर्डिनेंस लेकर के आई है, यदि ये ऑर्डिनेंस नहीं होता और आपने TDS काटा ही नहीं होता तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है at the rate one percent per month. और अगर आपने TDS काट कर जमा नहीं कराया होता तो आपको TDS देना होता, इंटरेस्ट देना होता one and one half percent यानी डेढ़ परसेंट पर मंथ का। जबकि Covid-19 scenario में जो भारत सरकार 31 मार्च को एक स्पेशल ऑर्डिनेंस लेकर के आई, भारत सरकार ने कहा कि अगर आप TDS compliance नहीं कर पाते मार्च की 30 अप्रैल तक तो आपको इंटरेस्ट तो देना है, परंतु वो इंटरेस्ट आपको देना है three by four percent per month, यानी पौन परसेंट पर मंथ की रेट से as compare to one percent और वन पॉइंट फाइव परसेंट। ये रिलीफ भारत सरकार ने दिया। लेकिन ब्याज कौन से पीरियड का कैलकुलेट होगा सर, ये समझ लीजिए कि मान लीजिए आपने किसी को 15 मार्च को पेमेंट किया और आपने उसका TDS जमा कराना था 30 अप्रैल तक और आपने वो चीज जमा कराई अब मान लीजिए 25 मई को, तो आपकी जो नॉन कंप्लायंस है सर, वो नॉन कंप्लायंस 30 अप्रैल के बाद नहीं काउंट होगी, वो नॉन कंप्लायंस मेरे उदाहरण में 15 अप्रैल से काउंट होगी, 15 मार्च से काउंट होगी, यानी आपको 15 मार्च से 31 मार्च एक महीना, उसके बाद में सर आपको उसके अगले महीने अप्रैल के एक महीना, और फिर 25 मई अगर मैं डेट ले रहा हूं तो तीसरा महीना, तो आपको तीन महीने के लिए सर 0.75% की रेट से इंटरेस्ट भारत सरकार को यहां पर जमा कराना पड़ेगा। तो ये एक मोटा-मोटी इंटरेस्ट से रिलेटेड बात जो हमारे को ध्यान रखनी है इस TDS नॉन कंप्लायंस के संदर्भ में मैंने आपके सामने रखी। तो दूसरी बात, फाइलिंग ऑफ TDS रिटर्न। अगर आपका लास्ट क्वार्टर की मैं बात करता हूं तो क्योंकि TDS की सर रिस्पॉन्सिबिलिटी जमा कराने की तो मंथली है, लेकिन TDS returns क्वार्टरली हम फाइल करते हैं। तो अगर आपका लास्ट क्वार्टर financial year 19-20 का, जो कि 31 मार्च 2020 को खत्म हुआ है, जिसकी due date of depositing tax 30 अप्रैल है, तो 30 अप्रैल के बाद एक महीना यानी आपकी TDS रिटर्न की बाय डिफॉल्ट ड्यू डेट आ रही है 31 मई 2020। तो ये 31 मई 2020 क्या एक्सटेंड होकर के 30 जून हो गई, ये बहुत सी जगह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। फॉर्चुनेटली सर, जो टैक्स ऑर्डिनेंस आया है इस संदर्भ में 31 मार्च 2020 को, उसमें भारत सरकार ने यदि कोई रिटर्न भरने की डेट 20 मार्च से लेकर के 29 जून के बीच में पड़ रही थी तो उसकी ड्यू डेट बढ़ा करके 30 जून कर दी। तो मैं स्पष्ट रूप से कह सकता हूं कि आपके लास्ट क्वार्टर की TDS रिटर्न की डेट 30 अप्रैल के 31 दिन बाद यानी 31 मई जो थी वो अब बढ़ करके 30 जून 2020 हो गई है। यानी आप लास्ट क्वार्टर की TDS रिटर्न यदि 30 जून तक भी भर देंगे तो आपको कोई नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज यहाँ फेस नहीं करने। Whether any extension is allowed, ये आंसर मैंने दे दिया। यहाँ से अब 31 मई से ड्यू डेट बढ़कर के 30 जून हो गई। Consequences if not filed in time, अब अगर आपने TDS रिटर्न दोस्तों टाइमली नहीं भरी तो क्या कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं? तो बेसिकली एक मेन कॉन्सिक्वेंस जो TDS रिटर्न नहीं टाइमली फाइल करने का होता है वो होता है section 234E of income tax act. तो वो कहता है सर कि आपको दो सौ रुपये प्रति दिवस की दर से फीस देनी पड़ेगी to the extent of TDS which has not been reported. तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है सर कि अगर आप लास्ट क्वार्टर के लिए 30 जून तक अपनी TDS रिटर्न भर देंगे, 26 क्यू, 24 क्यू, 27 क्यू, इस तरीके के रिटर्न्स, तो तो सर आपको कोई प्रकार की फीस नहीं देनी। और यदि आप ये डेट क्रॉस कर गए तो दोस्तों उस परिस्थिति में आपको फिर फीस का भुगतान भारत सरकार को 234E के अनुसार करना पड़ सकता है। महत्वपूर्ण बिंदु पर चर्चा करते हैं दोस्तों, issuing TDS सर्टिफिकेट। आपने पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी करनी थी TDS डिडक्ट करा के जमा कराना, दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी आपकी TDS की रिटर्न फाइल करना, और तीसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी यदि आपने TDS डिडक्ट किया है, जमा कराया है, TDS रिटर्न भरी है, तो TDS का सर्टिफिकेट इशू करना। अब TDS सर्टिफिकेट इशू करने की ड्यू डेट जो होती है सर, वो होती है दो तरीके से डिसाइड की जाती है। क्या आपने एम्प्लॉय का TDS डिडक्ट किया है या अदर पर्सन से लाइक वर्क कॉन्ट्रैक्टर का, लैंडलॉर्ड का या कमीशन का, उस संदर्भ के TDS है। यदि आपने एम्प्लॉय का TDS डिडक्ट किया है तो आपको फॉर्म 16 इशू करना है और अदर देन एम्प्लॉय सिनेरियोज में आपको फॉर्म 16 ए इशू करना होता है। अब ड्यू डेट्स क्या है? फॉर्म 16 के लिए TDS सर्टिफिकेट इशू करने की ड्यू डेट है कि जिस दिन भी आपने अपनी TDS रिटर्न भर दी, उस TDS रिटर्न भरने के 15 दिन के अंदर अंदर आपको TDS सर्टिफिकेट इशू करना है। और अगर आपने दूसरे पर्टिकुलर, अ, TDS काटे हैं, यानी अदर देन सैलरी TDS काटे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में आपने TDS जमा कराया सर लास्ट क्वार्टर के लिए 30 अप्रैल तक, आपकी रिटर्न भरने की ड्यू डेट थी सर वहां पर मैंने बोला 31 मई बाय डिफॉल्ट, जो बढ़कर के हो गई अब 30 जून बिकॉज ऑफ ऑर्डिनेंस। और अदरवाइज आपकी TDS सर्टिफिकेट इशू करने की डेट थी सर 15 जून, और ये भी डेट बढ़कर के हो जाएगी अब आपके लिए 30 जून। यानी आपको 30 जून तक TDS रिटर्न भी भर देनी है और 30 जून तक TDS के सर्टिफिकेट भी इशू कर देने हैं। तो ये ओपिनियन आप ध्यान रखिएगा सर, ये बड़े काम की है। तो क्या इसमें कोई एक्सटेंशन हुआ है क्या? तो मैं ये कह सकता हूं सर कि अगर आपने मान लीजिए फॉर एग्जांपल TDS की रिटर्न भर दी सैलरीड पेड एम्प्लॉइज के केसेस में से 31 मई तक, और आपको उस पर्टिकुलर केस में TDS सर्टिफिकेट इशू करने थे यानी फॉर्म 16 इशू करने थे से 15 जून तक, बिकॉज ऑफ ऑर्डिनेंस अब आपको नई डेट मिल जाएगी 30 जून। अब अगर आपने मान लीजिए other than salaried paid employees के केसेस में TDS काटा है और वहां पर आपने TDS की रिटर्न भर दी मान लीजिए वहां पर भी 31 मई तक, तो आपकी ड्यू डेट थी 15 जून, वो भी बढ़कर के हो जाएगी सर अब आपको 30 जून। तो ये सर एक्सटेंशन का लिमिटेड परव्यू है, यानी एक्सटेंशन किसी भी सूरत में 30 जून के बियॉन्ड नहीं जा रहा। तीसरी बात, consequences if TDS certificates are not issued in time. अगर आपने TDS सर्टिफिकेट इशू नहीं किए सर तो 100 रुपए प्रति दिवस की पेनल्टी आप पर लगाई जा सकती है, ये बात आपको ध्यान रखना है। इसलिए TDS सर्टिफिकेट्स हमारे को विद इन टाइम इशू करने हैं।
तो अंत में दोस्तों मैं ये कह सकता हूं कि आप ये बात ध्यान रखिएगा, अगर आपकी लास्ट क्वार्टर से संबंधित कोई भी कंप्लायंस की ड्यू डेट 20 मार्च से लेकर के 29 जून के बीच में पड़ रही थी, तो जो टैक्स ऑर्डिनेंस 31 मार्च को भारत सरकार लेकर के आई, उसका प्रभाव यह होगा कि आपको अपने आप ड्यू डेट बढ़ करके 30 जून मिल जाएगी। लेकिन सर मैं किसी भी सूरत में ये नहीं कहना चाह रहा कि 30 अप्रैल की ड्यू डेट ऑफ डिपॉजिट आपकी बढ़कर के 30 जून हो गई है, वो डेट भारत सरकार ने नहीं बढ़ाई है। भारत सरकार ने ये कहा है वहां पर कि आपकी जो ब्याज की दर डिले के संदर्भ में वहां एक परसेंट या डेढ़ परसेंट लग रही थी, उसको हमने थ्री बाय फोर परसेंट यानी पौन परसेंट कर दिया। और यह भी आपको ध्यान रखना है कि ये पौन परसेंट का फायदा आपको तभी मिलेगा three by four percent per month का, जब आप 30 जून तक अपनी कंप्लायंस कर देंगे। अगर आप कंप्लायंस 30 जून के बियॉन्ड ले गए तो आपको इसी पीरियड के लिए अप्रैल, मई, जून या इवन मार्च के लिए भी यदि इंटरेस्ट TDS नहीं काटा तो एक परसेंट की दर से, और यदि काट के जमा नहीं कराया तो डेढ़ परसेंट की दर से भी देना पड़ सकता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु सर मुझे लगे जो मैंने आपके सामने रखे। फिर भी हो सकता है कुछ पॉइंट मुझसे यहाँ पर छूटे हों, आप मुझे उनसे क्वेरी पोर्शन में लिख सकते हैं। मैं अपनी भरपूर कोशिश करूंगा कि आपको उनका उत्तर दे पाऊं। आज के लिए यहीं समाप्त करता हूं सर, धन्यवाद, जय हिंद।